आज हम डिस्कस करेंगे हमारे ai के शॉर्ट नोट्स में एक्सपर्ट सिस्टम के बारे में। अब एक्सपर्ट सिस्टम होता क्या है? अगर हम लोग ai में किसी भी हिस्से की अगर बात करते हैं तो उसको हम कई सब एरिया में डिवाइड कर देते हैं। यह नॉलेज बेस्ड प्रोग्राम होता है या सिस्टम कहलाता है। डेटाबेस एक्सपीरियंस के अनुसार बनाया जाता है। मतलब क्या होता है, एक्सपर्ट सिस्टम ये होता है कि आपने जो भी सूचनाओं को देखा, समझा, उसको आप लोग स्टोर करते हैं डेटाबेस के अंदर, जिसके लिए मैंने अलग-अलग प्रकार की, अ, जो तकनीकें हैं वो इसमें ai में बताई थी मेरे इस शॉर्ट नोट्स में, जो कि एमसीक्यू करने में आपकी मदद करेंगे। और ये डेटाबेस के एक्सपीरियंस के अनुसार बनाए जाते हैं और LISP का यूज लेते हैं। डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज होता है, मतलब पर्टिकुलर किसी टॉपिक के बारे में आप क्या करते हैं, डिस्कशन करते हैं। पुराने एक्सपर्ट सिस्टम से नया एक्सपर्ट सिस्टम बनाया जाता है। हमेशा आप पुरानी चीज़ों से सीख कर नई चीज़ बनाते हैं। अगर पूछा जाए कि एक्सपर्ट सिस्टम कौन सी टेक्निक है तो आप बोलेंगे ह्यूरिस्टिक सर्च टेक्निक है। किस प्रकार से रिप्रेजेंट किया जाता है, सिंबल के द्वारा से रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे। किसके अनुसार काम करता है, रीजनिंग के अनुसार कार्य करता है। और ये कहाँ कहाँ यूज आता है, सब जगह यूज आता है, बिजनेस में भी यूज आता है, गवर्नमेंट एरिया में भी यूज आता है, और प्लानिंग और कंट्रोलिंग का कार्य करता है। ये सारे काम किसके होते हैं, एक्सपर्ट सिस्टम के होते हैं। इसमें न्यूक्लियर पावर प्लांट हो गया, मेडिकल साइंस हो गया, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट आपके डेवलप करने हैं तो पूछा जाए तो आप इनमें से ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह से डिसीजन ट्री जो होता है वो डिसीजन लेने के लिए काम में आता है। ज़्यादातर जो टॉप लेवल के लोग होते हैं वो डिसीजन ट्री का ही यूज करते हैं और ये टॉप डाउन ऑर्डर में क्या करता है, काम करता है। अगर हम केमिकल या केमिस्ट्री से रिलेटेड या साइंस से रिलेटेड बात करते हैं तो मॉलिक्यूल का क्या वेट है, किस पॉइंट पे वो मॉलिक्यूल काम कर रहा है, कब बर्न हो रहा है, कलर टेस्ट करना, ये सारे काम उसमें होते हैं। ट्री के प्रत्येक नोड में सूचना होती है जिसके द्वारा प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। लर्निंग मॉड्यूल बनाता है, सर्च टेक्निक के द्वारा डिसीजन ले सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल अगर कोई पूछे तो I D three, जैसे होता है ना कई बार क्वेश्चन और आंसर आप बताना चाहें तो इससे बता सकते हैं। एक अगर पूछा जाए कि एक्सपर्ट सिस्टम का एग्जाम्पल क्या है तो ब्लैक बोर्ड सिस्टम है। ये नॉलेज बेस्ड सिस्टम होता है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड चेकिंग दोनों का यूज करता है। डायनेमिक प्रोसेस है, ये प्रॉब्लम को स्टेप बाय स्टेप फिक्स करता है, एक एक करके, स्टेप के बाद अगला स्टेप आएगा इस तरह से। और ये ब्लैक बोर्ड डेटाबेस का यूज करता है, इसके द्वारा कम्युनिकेशन और इंटरेक्शन किया जा सकता है। ब्लैक बोर्ड क्या हुआ, नॉलेज के लिए यूज में आ रहा है, पता लग गया होगा। दोनों तरफ दोनों दिशाओं में काम कर रहा है, स्टेप बाय स्टेप ये काम कर रहा है, डायनेमिक प्रोसेस में ये यूज में आ रहा है। इसके द्वारा कम्युनिकेशन और इंटरेक्शन किया जा सकता है। मतलब अगर कोई जैसे अलेक्सा जैसे बात करती है ai के अंदर, वो सेम ही चीज़ है, कम्युनिकेशन भी कर रहा है, इंटरेक्शन भी कर रहा है। किसके कारण कर रहा है, एक्सपर्ट सिस्टम के कारण कर रहा है। तो वो प्रीडिकेट लॉजिक और जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताए थे वो चीज़ उसमें शामिल रहती है।
इसके द्वारा किसी भी सिस्टम को कंट्रोल करना, मॉड्यूल को कंट्रोल करना, ऑब्जेक्ट बाय नॉलेज, नॉलेज के अनुसार दिखाता है। ऑब्जेक्ट को प्रोसेसिंग के द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। स्पीच को समझना, किसी कई बार क्या होता है भाषाएं अलग अलग होती है, वो क्यों समझी जा रही है, ये सब चीज़ें कैसे हो रही है, ये सब ai की वजह से हो रही है। किसी को मैसेज भेज रहे हो, किसी दूसरे फॉर्मेट में कन्वर्ट हो रहा है, ये सब भी इसकी वजह से हो रहा है। Black board system, black board system का एक एग्जाम्पल होता है हियर से मशीन। मतलब कई होते हैं जो विकलांग होते हैं, मतलब जिनको सुनता नहीं है उनके लिए, या कई बार हम लोग होते हैं हम बोलते हैं वही चीज़ लिखी जाती है, तो ये क्या है, हियर से मशीन, ये भी ai का ही कमाल है। तो datastructure हो गया, हाइपोथेसिस पे काम करना, सही वर्ड को पहचान करना, वर्ड की सीक्वेंस को समझना कि इसके बदले ये वर्ड आए। कई बार आप बोलते हैं उस जगह पे वो वर्ड जो है वो गलत हो जाता है, तो वो ऑप्शन भी देता है कि आप इसके बदले ये वर्ड लगा सकते हैं। इसी तरह से ब्लैक बोर्ड हार्फी हो गया, ये रीजनिंग का यूज करता है, नॉलेज को रिप्रेजेंट करता है। स्फिंक्स हो गया, हिडन वर्कफ्लो मॉडलिंग के अनुसार ये क्या करता है, कार्य करता है और प्रोबेबिलिटी के अनुसार कार्य करता है।